PROJECTION Formula, तो थ्योरम कुछ इस तरीके से है कि कोई आप ट्रायंगल एबीसी लें तो उसमें ए होता है B cos C plus C cos B के बराबर। इसी तरीके से बी होता है आपका C cos A plus A cos C के बराबर। इसी तरीके से सी होगा A cos B plus B cos A. इनको हम कहते हैं PROJECTION Formula. तो इसमें दो केसेस बनते हैं। एक तो जब ट्रायंगल आपका सारे एंगल इसमें एक्यूट एंगल हो, सारे एंगल, जैसे अगर हम इसको ए कहें, ये आपका हो गया बी, ये हो गया आपका सी, तो इसके अपोजिट साइड होगा सी, इसके भी अपोजिट साइड होगा बी, इसके अपोजिट साइड होगा ए। एक परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देते हैं, ये डी हो गया। तो अब देखें कि इसमें जो कॉस बी होगा क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, यानी कि बीडी, इस ट्रायंगल को ले रहे हैं छोटे वाले को, बीडी बाय एबी, तो बीडी कितना हो जाएगा, एबी कॉस बी। अब एबी है क्या, एबी सी है, तो इसको आप सी कॉस बी लिख सकते हैं। ये एक हो गया। अब आइए आप कॉस सी पे, इस एंगल पे आइए। कॉस सी क्या होगा, अब हम ट्रायंगल ये वाला ले रहे हैं, कॉस सी होगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, यानी कि सी डी बाय ए सी, ये बेस हो गया, ये हाइपोटेन्यूज हो गया। तो सी डी क्या बनेगा, A C cos C, A C क्या है, ए सी आपका है बी, तो ये हो गया बी कॉस सी, तो ये बी डी हो गया, ये सी डी हो गया आपका। अब आप देखें यहां पर आइए, ये पूरा का पूरा ए क्या होगा, ये पूरा पूरा ए है, ये बी डी और डी सी का जोड़ है, इसको हम लिख सकते हैं बी डी प्लस डी सी। तो बी डी की जगह हम क्या रखेंगे, ये सी कॉस बी, और डी सी की जगह क्या रखेंगे या सी डी की जगह क्या रखेंगे, बी कॉस सी। तो ये ऐसे आता है। इस तरीके से बाकी दोनों प्रूव कर लेंगे। ये है आपका PROJECTION Formula trigonometry में।